नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi news. मौसम अपडेट, भीषण गर्मी से अभी राहत नहीं, तीन से चार दिन और सताएगी गर्म हवा। उत्तरी मैदानी राज्य पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, Haryana, एनसीआर, दिल्ली में भीषण गर्मी से 10 जून तक राहत मिलने के कोई आसार दिखाई नहीं दे रहे हैं। वर्तमान में लगातार मरुस्थलीय पश्चिमी शुष्क पवनों का आधिपत्य मैदानी राज्यों पर विशेषकर राजस्थान, Haryana, एनसीआर, दिल्ली पर जारी है, जिसकी वजह से तापमान में जबरदस्त बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। आसमान से आफत वाली आग बरस रही है, साथ ही भीषण आग उगलती गर्मी अपने तीखे तेवरों से आगाज किए हुए है। लू के थपेड़ों से लोगों का घरों से निकलना दूभर हो गया है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले तीन से चार दिन भीषण गर्मी जारी रहेगी। सीएम खट्टर ने प्रशासनिक सचिवों के साथ की उच्च स्तरीय बैठक, दिए ये निर्देश। Haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि पेयजल आपूर्ति प्रणालियों के अवैध दोहन पर भी कड़ी नजर रखी जाए ताकि पेयजल का उपयोग सिंचाई के लिए न हो। उन्होंने कहा कि सरकार हर नागरिक को शुद्ध पेयजल देने के लिए प्रतिबद्ध है। इस दिशा में पेयजल की मात्रा बढ़ाने के लिए अधिक से अधिक रेनवेल का जीर्णोद्धार किया जाए तथा रेन वाटर हार्वेस्टिंग की ओर नई संभावनाएं तलाशी जाए ताकि आमजन इन जन कल्याणकारी परियोजनाओं से लाभान्वित हो सके। खेलो इंडिया यूथ गेम्स Haryana व महाराष्ट्र के बीच पदकों के लिए पहले व दूसरे स्थान के लिए लगी होड़। Haryana के पंचकुला में ताऊ देवीलाल खेल परिसर में चल रही खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2021 के पदक तालिका की शुरुआती रुझानों से लगता है कि Haryana व महाराष्ट्र के बीच पहले व दूसरे स्थान के लिए होड़ लग गई है। एक के बाद एक दोनों राज्यों के खिलाड़ी पदक तालिका में अपने राज्यों का स्थान ऊपर लेकर जा रहे हैं। दस गोल्ड सहित इकतीस मेडलों के साथ Haryana पदक तालिका में नंबर एक पर पहुंच गया है। वहीं Haryana के खाते में दस गोल्ड, आठ सिल्वर और तेरह कांस्य पदक है। वहीं महाराष्ट्र भी नौ गोल्ड सहित 21 पदकों के साथ तालिका में दूसरे स्थान पर बना हुआ है। किसानों के लिए खुशखबरी, कृषि के सहायक धंधे के रूप में करें मधुमक्खी पालन, सरकार दे रही है पिचासी प्रतिशत सब्सिडी। रोहतक के उपायुक्त कैप्टन मनोज कुमार ने कृषि के सहायक धंधे के रूप में जिला के किसानों से मधुमक्खी पालन अपनाने का आह्वान किया है। उन्होंने कहा है कि आय बढ़ाने में मधुमक्खी पालन बेहद कारगर साबित हो सकता है। कैप्टन मनोज कुमार ने कहा कि मानव जाति की सबसे बड़े मित्र होने के साथ साथ छोटी सी मधुमक्खी से प्रकृति के विकास में बड़ा योगदान दिया है। उन्होंने कहा कि मधुमक्खी मधुर एवं पौष्टिक खाद्य पदार्थ अर्थात शहद का उत्पादन करती है। लीची, नींबू प्रजातीय फलों, अमरूद, बेर, आड़ू, सेब इत्यादि व अन्य दलहनी व तिलहनी फसलों में मधुमक्खियों द्वारा परागण अत्यंत महत्वपूर्ण है। कैप्टन मनोज कुमार ने कहा कि परीक्षणों से यह भी जानकारी मिली है कि पर परागण के बाद जो फसल पैदा होती है उन दानों का वजन एवं पौष्टिकता अच्छी होती है। इससे स्पष्ट होता है कि मधुमक्खियां केवल शहद ही पैदा नहीं करती वरन फसलों की पैदावार बढ़ाकर खुशहाल बनाकर प्रदेश एवं देश को आर्थिक पौष्टिक खाद्यान्न उपलब्ध कराने में मदद भी करती है। उन्होंने कहा कि मधुमक्खी पालकों के लिए पिचासी प्रतिशत तक की सहायता राशि जारी करने का प्रावधान किया गया है। योजना का लाभ उठाने के लिए वेबसाइट www.hortiharyana.com पर आवेदन किया जा सकता है। इसके अलावा अधिक जानकारी के लिए जिला उद्यान अधिकारी से संपर्क कर सकते हैं।
तीस जून को मार्केट में धमाकेदार एंट्री ले रही है मारुति की शानदार कार, जानी कीमत। मारुति ने अपनी अपकमिंग ब्रेजा 2022 के लॉन्चिंग को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली है। इस कार के अपकमिंग मॉडल को टेस्टिंग के दौरान भी कई बार देखा गया है। कंपनी की तरफ से सोमवार को कंफर्म किया गया कि मारुति सुजुकी विटेरा ब्रेजा तीस जून 2022 को लॉन्च किया जाएगा। यदि आप भी कार खरीदने का मन बना रहे हैं तो यह कार आपके लिए बढ़िया विकल्प हो सकती है। इस कार की कीमत की बात करें तो सात लाख चौरासी हजार रुपए से लेकर ग्यारह लाख उनचास हजार रुपए है। यह car Toyota Urban Cruiser, Mahindra SUV three hundred आदि अन्य कारों को टक्कर देती नजर आएगी। ब्रेजा को एकदम नया लुक दिया गया है, जिसमें बाहर से लेकर केबिन तक कई फीचर अपडेट किए गए हैं। सरिया में पांच साल की तगड़ी गिरावट, जान लीजिए नए रेट। भवन निर्माण में सबसे अहम सरिया और सीमेंट का होता है। हालांकि रेत अब भी महंगी मिल रही है, आने वाले दिनों में इसमें भी कमी देखने को मिल सकती है। सरिया की कीमतें लगातार धड़ाम हो रही हैं। पिछले एक महीने में सरिया के दामों में नौ हजार रुपए प्रति टन की गिरावट सामने आई है। इससे महंगाई से जूझ रहे आम लोगों को एक बड़ी राहत मिलती दिखाई दे रही है। केंद्र सरकार ने पिछले दिनों कोयला और स्क्रैप पर ड्यूटी घटाई थी। इसका असर अब लोहा मार्केट पर पड़ना शुरू हो गया है। कारोबारियों का कहना है कि महंगाई के दौर में सरिया और सीमेंट की कीमतें कम होने से खरीद अचानक से बढ़ गई है। जल्द तैयार होने वाला है देश का पहला medical drone corridor. Delhi AIIMS और झज्जर के बीच की दूरी मिनटों में होगी तय। दिल्ली के एम्स से Haryana के झज्जर के बीच बनाया जा रहा है मेडिकल ड्रोन कॉरिडोर इस साल के अंत तक बनकर तैयार हो जाएगा। इस मेडिकल ड्रोन कॉरिडोर के बनने से दिल्ली एम्स और झज्जर के बीच के साठ किलोमीटर की दूरी घंटों की बजाय मिनटों में तय होगी। इस मेडिकल कॉरिडोर को लेकर एम्स अधिकारियों का कहना है कि कॉरिडोर के लिए दिल्ली पुलिस से मंजूरी मिलने का इंतजार है। इसके बाद स्वास्थ्य मंत्री द्वारा ड्रोन सुविधा शुरू की जाएगी। मानव रहित हवाई व्हीकल कॉरिडोर की मंजूरी को लेकर स्वास्थ्य अधिकारी ने कहा है कि कुछ टेस्ट ऐसे हैं जो वर्तमान में झज्जर परिसर में उपलब्ध नहीं है। इस कॉरिडोर के बनने के बाद ड्रोन की मदद से नमूनों को परीक्षण के लिए दिल्ली परिसर में ले जाना आसान हो जाएगा। कई बार ऐसी स्थिति सामने आई है कि किसी ट्रांसप्लांट अंग को दूसरे शहर से लाने के लिए ट्रैफिक के लिए कॉरिडोर बनाया गया है। हालांकि कई शहरों में ट्रैफिक कॉरिडोर बनाना मुश्किल है, इसलिए मेडिकल ड्रोन कॉरिडोर से इसमें काफी मदद मिल सकेगी। मूसेवाला की रेकी करने वाला अरेस्ट, बदमाश केकड़ा गिरफ्तार। पंजाब, Haryana, राजस्थान और महाराष्ट्र के आठ शूटर्स की भी पहचान, सभी लॉरेंस गैंग से जुड़े हुए हैं। पंजाब के मशहूर सिंगर और कांग्रेस नेता सिद्धू मूसेवाला की हत्या मामले में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है और हत्याकांड में शामिल आठ शूटर्स की पहचान अब तक हो चुकी है। इनमें से एक शूटर को पंजाब पुलिस पहले ही गिरफ्तार कर चुकी है। बताया जा रहा है कि ये सभी लॉरेंस बिश्नोई गैंग से जुड़े हुए हैं और फिलहाल सात शूटर्स किसी न किसी केस में फरार चल रहे हैं। शूटर्स को पकड़ने के लिए दिल्ली, पंजाब, Haryana और राजस्थान में ताबड़तोड़ रेड जारी है। Punjab police, Delhi police, Rajasthan police समेत कई राज्यों की पुलिस इन सात शूटर्स को गिरफ्तार करने में जुटी हुई है। सबसे पहला नाम है मनप्रीत सिंह मन्नू। पंजाब के तरन तारन के रहने वाले मनप्रीत सिंह मन्नू को पुलिस ने उत्तराखंड से गिरफ्तार किया था। इस पर लॉजिस्टिक सप्लाई करने और शूटर्स को गाड़ी प्रोवाइड करने का आरोप लगा है। वहीं दूसरे शूटर्स की बात करें तो जगरूप सिंह रूपा पंजाब के तरन तारन का रहने वाला है। तीसरे शूटर्स की बात करें तो हरकमल उर्फ रानू है, पंजाब के बठिंडा का रहने वाला है।
अगला शूटर्स प्रियव्रत उर्फ फौजी Haryana के सोनीपत का रहने वाला बताया जाता है। मूसेवाला हत्याकांड को लेकर Haryana पुलिस ने इस पर पच्चीस हजार रुपए का इनाम भी रखा है। अगला शूटर्स मंजीत उर्फ भोलू है, Haryana के सोनीपत का रहने वाला है। अगला शूटर्स सौरभ उर्फ महाकाल महाराष्ट्र के पुणे का रहने वाला है। वहीं अगला शूटर संतोष जाधव महाराष्ट्र के पुणे का रहने वाला है। वहीं अगला शूटर सुभाष बनोदा राजस्थान के सीकर का रहने वाला है। सिद्धू मूसेवाला पर मानसा जिले के जवाहर के गांव के पास हमलावरों ने अंधाधुंध गोलियां चलाई, जिसमें उनकी मौत हो गई और गाड़ी में मौजूद उनके दो दोस्त बुरी तरह से घायल हो गए। Haryana में शोपीस बने टैबलेट, सिम कार्ड एक्टिव नहीं करा पाई संचार कंपनियां। सरकारी स्कूलों के दसवीं बारहवीं के विद्यार्थियों की डिजिटल पढ़ाई को लेकर दिए गए टैबलेट ग्रीष्म अवकाश में इन दिनों अलमारियों की शोभा बन गए हैं। जानकारों की माने तो संचार कंपनियां अभी तक सभी टैबलेट में सिम एक्टिवेट नहीं करा पाई हैं, जिसके चलते इस महत्वाकांक्षी योजना में ढिलाई हो रही है। हालांकि विभाग की ओर से सिम एक्टिवेट कराने को शेड्यूल भी जारी किया गया है, लेकिन अभी तक यह कार्य पूरा नहीं होने से विद्यार्थी भी मायूस दिखाई दे रहे हैं। ऐसे में संचार कंपनियों के कर्मचारियों की देरी का खामियाजा विद्यार्थियों को भुगतना पड़ रहा है। उधर विद्यार्थियों को एक महीने बाद भी योजना को पर्याप्त लाभ न मिलने से अभिभावकों व शिक्षकों में भी संशय की स्थिति बनी हुई है। Haryana राज्यसभा चुनाव 2022 अपडेट, ऑब्जर्वर राजीव शुक्ला का दावा, कांग्रेस की जीत पक्की। हुड्डा बोले पार्टी कहेगी तो ही रायपुर से जाएंगे। Haryana कांग्रेस के विधायकों से मुलाकात करने के लिए ऑब्जर्वर राजीव शुक्ला सोमवार को छत्तीसगढ़ के रायपुर पहुंचे। दोपहर बाद राजीव शुक्ला ने प्रदेश कांग्रेस विधायकों की मीटिंग लेने पहुंचे और राज्यसभा चुनाव को लेकर चर्चा की। ऑब्जर्वर राजीव शुक्ला ने मीटिंग के बाद कहा है कि कांग्रेस की जीत पक्की है, पार्टी के पास पर्याप्त संख्या बल है, भाजपा हॉर्स ट्रेडिंग में सफल नहीं होगी, अजय माकन की जीत सुनिश्चित है। बता दें कि कांग्रेस ने राज्यसभा चुनाव को लेकर ऑब्जर्वर नियुक्त किए हैं। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल और राजीव शुक्ला को Haryana की जिम्मेदारी दी गई है। दूसरी ओर Haryana कांग्रेस के विपक्ष नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा है कि कांग्रेस आत्मविश्वासी भरी हुई है, हमारे पास विधायकों की संख्या पर्याप्त है और सभी कांग्रेसी उम्मीदवारों को वोट देंगे। हुड्डा ने कहा कि पार्टी कहेगी तो वे रायपुर जाएंगे। राजस्थान के सात जिलों में बारिश का अलर्ट, तेज धूप और लू से मिलेगी राहत। गंगानगर रहा सबसे गर्म। राजस्थान के कई शहरों में 9 से 10 जून से मौसम में बदलाव हो सकता है। सात जिलों में बारिश की आशंका जताई गई है। जयपुर मौसम केंद्र से जारी फोरकास्ट के मुताबिक राज्य में सात व आठ जून को मौसम साफ रहेगा और गंगानगर हनुमानगढ़ एरिया में कहीं कहीं हीट वेव चल सकती है। नौ व दस जून को प्रदेश के मौसम में हल्का बदलाव देखने को मिल सकता है। कोटा, बारां, बूंदी, उदयपुर, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़ और बांसवाड़ा एरिया में आसमान में हल्के बादल छाने के साथ साथ कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। टिकट बुकिंग नियम में बदलाव, आधार लिंक्ड आईआरसीटीसी यूजर्स एक महीने में 24 टिकट बुक करा सकेंगे। जानिए आधार लिंकिंग प्रोसेस। अब रेल यात्री ज्यादा ऑनलाइन टिकट बुक कर सकेंगे। रेल मंत्रालय ने कहा, जिन आईआरसीटीसी यूजर्स की लॉगिन आईडी आधार से लिंक नहीं है, उनकी एक महीने में ऑनलाइन टिकट बुक करने की संख्या को छह से बढ़ाकर बारह कर दिया गया है। आधार लिंक्ड यूजर आईडी वाले ग्राहकों के लिए अधिकतम टिकट बुक संख्या बारह से बढ़ाकर चौबीस कर दी गई है। यह सुविधा उन लोगों के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद होगी जो फ्रीक्वेंट ट्रेवलर्स हैं। इसके साथ ही उन लोगों को भी फायदा होगा जो एक ही आईडी का इस्तेमाल परिवार के सभी सदस्यों की टिकट बुकिंग के लिए करते हैं। आईआरसीटीसी के पोर्टल में कुछ बदलाव करने के बाद अगले तीन से चार दिनों में यह आदेश लागू होने की संभावना है। किसानों को राहत, अब 31 जुलाई तक पीएम किसान योजना के लिए करा सकेंगे ई केवाईसी। पीएम किसान योजना का लाभ ले रहे किसान अब 31 जुलाई तक ई केवाईसी करा सकेंगे। पहले इसकी आखिरी तारीख 31 मई थी, जिसे अब बढ़ा दिया गया है। अब इस तारीख से पहले ई केवाईसी की प्रक्रिया पूरी नहीं करने वाले किसानों के अगले किस्त का पैसा नहीं मिलेगा। किसान दो तरीकों से पीएम किसान के लिए ई केवाईसी पूरी कर सकते हैं। किसान अपने नजदीकी कॉमन सर्विस सेंटर यानी सीएससी पर जाकर भी अपनी ई केवाईसी करवा सकते हैं। इसके अलावा ई केवाईसी प्रक्रिया घर बैठे ऑनलाइन पीएम किसान की आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से पूरी की जा सकती है। इसके लिए आपको अपने आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। लिंक होने के बाद आप लैपटॉप या मोबाइल से ओटीपी के जरिए ई केवाईसी घर बैठे पूरी कर सकते हैं। सोना चांदी की कीमत में गिरावट, इक्यावन हजार पर आया सोना, चांदी भी फिसलकर बासठ हजार के करीब पहुंची। छह जून को सोना चांदी के दाम में गिरावट देखने को मिली है। सराफा बाजार में सोना इक्यावन हजार रुपए पर आ गया है। सोना दो सौ अट्ठासी रुपए सस्ता होकर इक्यावन हजार एक सौ सड़सठ पर पहुंच गया है। अगर चांदी की बात करें तो सराफा बाजार में तीन सौ सत्रह रुपए सस्ती होकर बासठ हजार चार सौ इकहत्तर रुपए प्रति किलोग्राम पर पहुंच गई है। आप सोना और चांदी का भाव आसानी से घर बैठे भी पता लगा सकते हैं। इसके लिए आपको सिर्फ नवासी पचपन छियासठ चौवालीस तैंतीस नंबर पर मिस्ड कॉल देना होगा और आपके फोन पर एक मैसेज आ जाएगा। इसमें आप लेटेस्ट रेट चेक कर सकते हैं। लॉन्च हुआ जन समर्थ पोर्टल, अब तेरह सरकारी स्कीम्स एक प्लेटफॉर्म पर मिलेंगी। अब आप आसानी से ले सकते हैं ऑनलाइन लोन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्रेडिट लिंक्ड सरकारी योजनाओं के लिए जन समर्थ पोर्टल लॉन्च किया है। जन समर्थ एक डिजिटल पोर्टल है। इससे सरकारी स्कीम के तहत लोन लेना आसान हो जाएगा। इस पोर्टल से तेरह सरकारी स्कीम के तहत लोन लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन किए जा सकेंगे। फिलहाल चार श्रेणी के लोन के लिए आवेदन करने की सुविधा उपलब्ध होगी। इनमें शिक्षा, कृषि इंफ्रास्ट्रक्चर, कारोबार शुरुआत एवं जीवन यापन लोन शामिल है। लोन के आवेदन से पहले इसकी मंजूरी तक सब काम जन समर्थ पोर्टल से ऑनलाइन होगा। पोर्टल में आवेदक अपनी लोन की स्थिति को भी देख सकते हैं। आवेदन लोन नहीं मिलने पर उसकी शिकायत भी ऑनलाइन ही कर सकेंगे। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।